आजादी का अम्रित महोच सब आजादी का सफर आकाश्वाणी समाचार के साथ एक राश्ट्र का उदए भारत का गौरवशाली स्वतंतरता संग्राम आधुने की विश्व में घटित महांतम संगर्शों में से एक है आकाश्वाणी समाचार प्रत्येक दिन इस स्वतंतरता आंदोलन की एक जलक आप तक पहुंचा रहा है दस जनवरी 16-16 को इंग्लेंड के पहले आधिकारिक राजदूत टॉमस रो अजमेर में मुगल बादशा जहांगीर के तरवार में आए हाला कि बादशा जहांगीर के साथ उनकी चार वर्ष की लंबी बादचीत सफल नहीं हो सकी लेकिन इसने भारतिय उपमहद्वीप में ब्रिटन की आर्थिक और राजनीतिक रुची की शुरुवात कर दी टॉमस रो व्यापार समझोते का अनुरोध करते हुए बादशा जहांगीर के नाम किंग जेम्स प्रथम के पत्र के साथ सितंबर 1615 में सूरत बंदरगह पहुँचे ये मानते हुए कि उनका आगमन मुगल सामराजय के लिए सम्मान और शान का अफसर होगा रो एक पूरे सब्ताह तक जहाज से उत्रे ही नहीं कस्टम जाच को लेकर हुई बहस भी इसका एक बड़ा कारण थी अन्तताह वो अजमेर के लिए रवाना हो गए जहां उन्हें 10 जनवरी 1616 को बादशा के पास ले जाया गया रो ये देखकर बहुत ही क्षुप्ध हुए कि बादशा जहांगीर ने अंग्रेजों के साथ संबंदों को बहुत ही कम महत्व दिया अजमेर में उनके रहने सहने की समुचित विवस्था भी नहीं की गई रो मुगल सामराज्य में 17 फरवरी 1619 तक रहे इस दोरान उन्होंने मुगल अधिकारियों में इंग्लेंड की प्रतिष्ठा बढ़ाने और स्थाई व्यापार की अनुमती के लिए शाही फर्मान हासिल करने की भर सक कोशिश की लेकिन उन्हें 1619 में व्यापार समझोते के बिना ही इंग्लेंड लोटना पड़ा सपना सर की थारी कोस्ता ओ एल्या सपना सर की थारी कोस्ता ओ एल्या जावे गोजमारो रोरे आज हम स्वतंत्रता सेनानी नरहर विश्नु गाडगिर का भी स्मरण कर रहे हैं जिनका जन्म 10 जन्वरी 1896 को मध्यप्रदेश के मलहारगड में हुआ था काका साहिब गाडगिर के नाम से विख्यात विश्नु गाडगिर एक नामी वकील और उत्कृष्ट लेखर थे वे लोकमाने बाल गंगाधर्तिलक, महात्मा गांधी और वल्लब भाई पटेल सहित महान स्वतंत्रता सेनानियों से काफी प्रभावित थे आध्यात में गुरू स्वामी राम कृष्न परमहंस और स्वामी विवेका नंदका भी उन पर गहरा प्रभाव था राष्ट्रिय स्वतंत्रता आंधोलन में सक्रिय भागेदारी के कारण अंग्रेजी हुकूमत ने उन्हें आठ बार गिरफतार किया और जेल भेजा गाडगिर कानून के डिगरी प्राप्त करने के तुरंद बाद इंडियन नाशनल कॉंग्रस में शामिल हो गए 1924 में वो पूनाज जिला कॉंग्रस समिती के सचिव बनाये गए बाद में वे महराष्ट्र प्रदेश कॉंग्रस समिती के अध्यक्ष बने 1934 में वे सेंट्रल विधान सभा के लिए निर्वाचित हुए 1930 के दशक में गाडगिल ने महराष्ट्र में समाज सुधार आंदोलनों में अगणी भूमी का निभाई आजादी के बाद गाडगिल देश के पहले केंडरी मंत्री मंदल में मंत्री बनाये गए 1947 से 1952 तक उन्होंने लोक निर्माण तता खनन और बिजली मंत्राले का कारेभार समाला 1947 के भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद जम्मू होते हुए पठानकोट से श्री नगर तक सैनक शमता सड़क निर्माण परियोजना शुरू करने का श्रे उनके नाम है इसका उद्देश्य इस क्षेत्र में भारत की पकड मजबूत करना था गाडगिल ने भाखडा, कोईना और हीराकुड बांध परियोजना सहित अनेक महत्वपून विकास परियोजनाई भी शुरू की वे पंजाब के राज्येपाल भी रहे गाडगिल सारवजनिक सभापुणे और महराश्ट्र युवा लीग बंबई सहित अनेक सारवजनिक संगों और संस्थाओं से जुड़े रहे वो एक सशक्त लेखक थे उन्होंने राजनीती, अर्थशास्त्र, विधी, इतिहास और बाग कला पर अनेक पुस्तकें और लेख लिखें उनकी महत्वपून पुस्तकों में पथिक और राज्ये शास्त्र विचार शामिल है मराठी साहित्य में उतक्रिष्ट योगदान के लिए उन्हें 1962 में मराठी साहित्य सम्मेलन का अध्यक्ष बनाया गया 12 जन्वरी 1966 को उनका निधन हुआ, वे जीवन परियंत जनहित के लिए समर्पित रहे और अब आकाश्वानी समाचार के साथ आजादी का सफर की ये कड़ी संपन होती है कल फिर मिलेंगे अगली कड़ी के साथ मोई विले में प त। आप लगली